तो सर्दियों में खाने और खिलाने के लिए बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती है। तो हम मक्के के आटे से, बाजरे के आटे से या फिर मिलेट से बहुत सारी चीज़ें ऐसी बना सकते हैं। तो आज उन्हीं में से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मक्के के आटे की एक ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, बहुत ही ईजिली बन जाती है और इसको बनाने का तरीका भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आज हम बिल्कुल नए तरीके से ढोकले बनाने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, इसको हम Tamatar ki Chutney के साथ खाने वाले हैं। तो उसकी रेसिपी मैं आपके साथ पहले से ही शेयर कर चुकी हूँ, मैं उसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। तो रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखना और अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और इसे घर पर ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम तीन कप लेंगे मक्की का आटा, उसमें डालेंगे हम आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच यहाँ पर हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच ही यहाँ पर मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, आधी चम्मच यहाँ पर हम क्रश किया हुआ जीरा डालेंगे और एक चम्मच ही यहाँ पर हम सौंफ डालेंगे। इसमें डालेंगे हम सोडा एक चौथाई चम्मच, यहाँ पर हींग पिंच डालेंगे और एक बड़ी चम्मच यहाँ पर हम डालेंगे तेल। इसको हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। एक चौथाई कप यहाँ पर मैं डाल रही हूँ छिली हुई मटर, क्रश किया हुआ एक चम्मच हम अदरक डालेंगे, आधा कप हम अच्छे से बारीक कटी हुई मेथी डालेंगे। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें धनिया भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते हुए हम इसका एक डो रेडी करेंगे। तो ध्यान रहे पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही मिलाएं ताकि जो आटा है वो ज़्यादा गीला ना हो। तो इस तरीके से हम पूरे आटे को अच्छे से रेडी कर लेंगे। थोड़ी सी देर गूंथने के बाद हम इसे इकट्ठा कर लेंगे। तो आटा हमारा बिल्कुल तैयार है। अब हम इससे ढोकले बनाने वाले हैं। तो ढोकले का शेप आप आपके अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे कटोरी जैसा शेप दिया है ताकि जब हम इसका मसाला तैयार करेंगे तो इसमें अच्छे से फिल हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हम सारे आटे के अच्छे से ढोकले बना लेंगे। तो जो मैंने शेप दिया है वो बाद में तड़का फिल करने के बहुत काम आता है, तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर सारे ढोकले रेडी हो गए हैं। अब मैंने इडली मेकर को हल्का सा ग्रीस कर लिया था तेल से। अब इस तरीके से हम सारे ढोकले उस पर रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी को पहले से ही बॉईल कर रखा है स्टीमर में। अब हम इन्हें स्टीम करेंगे।
तो यहाँ पर हम लगभग ढोकले को पाँच से सात मिनट के लिए स्टीम करेंगे और देखेंगे कि ढोकले हल्के से फूल जाएँगे, मतलब ढोकले अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो यहाँ पर ढोकले बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब हम इन्हें तंदूर में पकाने वाले हैं, जिसे मैंने पहले से हीट किया हुआ है। लगभग हम सात मिनट के लिए यहाँ पर इसे दोनों तरफ से अच्छे से पकाएंगे। तो उसके बाद हमारे जो ढोकले हैं वो बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। तो थोड़ी सी देर ढकने के बाद हम इसे एक बार पलट देंगे और सेम दूसरी तरफ से भी इसे हम बहुत ही अच्छे से पका लेंगे। तो ढोकले हमारे यहाँ पर दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं, हम देख सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसे ऐसे कोरे भी खा सकते हैं, पर मुझे तो ये लाल Tamatar ki Chutney के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, या फिर आप इसे काली दाल के साथ भी खा सकते हैं। तो बहुत ही अमेजिंग रेसिपी, आप एक बार ट्राई करोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए अब इसके लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर हम लेंगे तिल का तेल। तो लगभग मैंने यहाँ पर आधा कप तिल का तेल लिया है, उसमें डालेंगे हम राई। लगभग तीन से चार यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है। इसमें मैंने वन टेबल स्पून डाली है तिल। थोड़ा सा यहाँ पर धनिए को मैंने काट कर डाला है। थोड़ा सा स्वाद के लिए हम इसमें डालेंगे नमक। और बिल्कुल थोड़ी सी देर पकाने के बाद हमारा जो तड़का है वो बिल्कुल तैयार हो जाएगा। इसे हम सारे ढोकले में इस तरीके से फिल कर देंगे। तो तड़का हमारा यहाँ पर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इस तरीके से हम तड़के से ढोकले को फिल कर देंगे, इसीलिए हमने इसे कटोरी शेप दिया है। तो मुझे इस रेसिपी का ये पार्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि इस तड़के के साथ ढोकला बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट करता है। ये ढोकले तो हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। इसके साथ आप काली दाल, जिसे हम उड़द की दाल भी बोलते हैं, या फिर Tamatar ki Chutney जो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रही हूँ, आप बना सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करके मुझे बताएं कि आप नेक्स्ट कौन सा रेसिपी देखना चाहते हैं। Thanks for watching the video. Enjoy.